गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज बेस्ट ऑफ स्पोर्ट्स की टीम इंदौर में ऐसे प्लेयर और ऐसे कोच से मिलना ही है जिनके पास अर्जुन अवार्ड विनर है, और यही नहीं, इन्होंने टोटल 53 इंटरनेशनल रेसलिंग मैचेस खेले हैं जिसमें से 11 गोल्ड मेडल है इनके पास। और इनकी एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि दंगल मूवी टीम के कोच भी रह चुके हैं रेसलिंग के। और इतना ही नहीं, करंटली जो अभी ये सर्व कर रहे हैं इंडियन रेलवे टीम के कोच हैं, और प्रीवियसली ये Indian national wrestling women team के कोच भी रह चुके हैं। और आइए इनसे इन्हीं के बारे में जानते हैं। इनका नाम है कृपा सर। आइए।
May I come in?
ओके व्यूअर्स, जैसा कि आपको हमने इंटरव्यू वीडियो में बताया था, आज हम कृपा सर से मिलने आए हैं। और first of all thank you so much sir for giving your precious time.
नमस्कार,
सर कैसे हैं आप?
बहुत अच्छा, आप सुनाइए।
सर बस बहुत बढ़िया। सर मतलब आपकी जो स्टार्टिंग लाइफ रही है रेसलिंग से रिलेटेड, आप रेसलिंग में कैसे आए?
देखिए, मेरे परिवार में सारे ही पहलवान हैं। मेरे चाचा पहलवान हैं, मेरे पिताजी भी रेसलिंग की है। मैं Khandwa के पास सोनखेड़ी गांव है, हरसूद के पास, Khandwa ज़िले में हरसूद तहसील है, जो नर्मदा परियोजना डैम के कारण हरसूद डूब गया है, अभी नया हरसूद बनाया गया है।
जी जी। हाँ हाँ। हाँ।
तो उसके पास में 25 किलोमीटर सोनखेड़ी गांव है।
अच्छा। हाँ।
तो वहाँ पर पिताजी खेती करते हैं, चाचा जी खुद पहलवान हैं और चाचा जी महू रहते थे इंदौर के पास में, तो उनको काफ़ी शौक था।
जी।
तो चाचा जी ने महू के अंदर एक अखाड़ा खोला कि मैं कम से कम मैं अर्जुन अवार्ड या ओलंपिक तक नहीं जा पाया, कॉमनवेल्थ में मेडल नहीं जीत पाया, तो क्यों ना मैं ऐसे पहलवान तैयार करूं देश के लिए जो कि ओलंपिक में मेडल जीते, कॉमनवेल्थ गेम्स, एशियन गेम्स और अर्जुन अवार्ड जैसा सम्मान प्राप्त करे।
हाँ हाँ। अच्छा। जी।
तो उन्होंने महू में जब अखाड़ा शुरू किया तो बहुत हार्ड वर्क होता है रेसलिंग, यानी एक तपस्या है। जब वो कराने लगे तो पहलवान 4 दिन अच्छा करते हैं, 3 दिन गायब हो जाते हैं, क्योंकि बहुत मेहनत है।
हाँ हाँ।
लोहे, वो हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं ना कि लोहे के चने चबाने के बराबर है रेसलिंग, तो इतना हार्ड वर्क करना पड़ता है, उसी में एक तपस्या है।
जी।
तो जब ट्रेनिंग शुरू करते थे तो पहलवान भाग जाते थे और फिर उनकी परफॉर्मेंस आती नहीं थी, क्योंकि कंटिन्यूटी बरकरार नहीं रहती थी।
हाँ हाँ।
तो फिर वो एक बार गांव आए तो गांव में देखा कि मैं मेरे मेरे को देखा कि मैं बहुत शैतानियाँ कर रहा हूँ।
हाँ।
4-5 साल का था, टिक एक जगह टिकता नहीं था, यानी मैं बहुत शैतान बालक था घर के अंदर। अगर मेरे घर से के सामने से कोई मेरे को देख के निकल जाता था तो मैं पत्थर से उसका सर जरूर फोड़ता था, सिर्फ इस बात के लिए मुझे देखा क्यों।
अरे हाँ।
तो तो जब इतनी शैतानियाँ मेरे को अगर मेरी इजाज़त के बगैर मेरी माँ नहला देती थी ज़बरदस्ती पकड़ के, तो मैं वापस से जाके गोबर में या कीचड़ में लोट के अपने आप को ख़राब करता था।
हाँ। हाँ।
तो जब घर वाले भी काफ़ी परेशान थे, चाचा जी ने देखा इस लड़के में एनर्जी है, इसकी एनर्जी को सही दिशा देने की ज़रूरत है।
हाँ। जी।
वो मेरे को महू लिया आए, राजेश्वर विद्यालय में पढ़ाया, टीचर्स कॉलोनी में मैं रहता था, वहाँ पे लोगों को जब परेशान करने लग गया, क्योंकि मिट्टी फेंकना, उनसे लड़ना, तो चाचा जी ने क्या करा, मेरा एक शेड्यूल बना दिया।
अरे क्या हाँ।
सुबह चार बजे उठना, ट्रेनिंग करना, वो ट्रेनिंग कराते थे।
जी।
सात बजे स्कूल गए, डेढ़ बजे स्कूल से आए, खाना खाया, उसके बाद फिर थोड़ी देर आराम किया, ट्यूशन चले गए।
हाँ। हाँ।
ट्यूशन एक आध घंटे ट्यूशन करके बाद आए, चार साढ़े चार से फिर ट्रेनिंग शुरू हो जाती थी सात आठ बजे तक। फिर खाना खाया, नहाया धोया, जूस जास बादाम बुदुम पिए और फिर उसके बाद रात के आठ नौ बज जाते थे। और उस जगह उस समय ऐसी हालत हो जाती थी बस थक के सो जाते थे।
अरे बहुत हाँ।
तो फालतू चीज़ों के लिए समय ख़त्म कर दिया उन्होंने। उन्होंने एनर्जी को एक सही दिशा दे दी और ट्रेनिंग शेड्यूल में ऐसा शामिल और व्यस्त कर दिया कि फालतू जो लड़ाई झगड़ा और उत्पात दिमाग में जो खुरापाती दिमाग था उसको उन्होंने एक सही दिशा में बढ़ाना शुरू कर दिया।
सही बात है। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
क्योंकि हमारे गांव में तो मैं दिन भर ही मस्ती करना, उल्टे काम करना, और हमारे गांव में सबको आज़ादी थी, कोई किसी को भी पीट सकता था और हम शिकायत नहीं कर सकते थे।
अच्छा।
पड़ोस का चाचा, उसके पड़ोस के पड़ोस के चाचा, मामा, चाऊ, सब यानी परिवार था, तो सबकी नज़रें होती थी कि बच्चा कोई गलत काम नहीं कर रहा हो, ये तो कोई भी किसी को पीटता, माँ बाप लड़ने नहीं पहुंच जाते थे।
हाँ हाँ हाँ।
आजकल माहौल दूसरा है, आज अगर टीचर अगर आपको डांट दे या थप्पड़ भी मार दे तो अगले दिन पेरेंट्स आ जाते हैं।
बस बस बस। पेरेंट्स पहुंच जाते थे
हाँ, तो वो समय था हमारा जब हमको कितना ही पीटो और हम घर नहीं बताते थे कि भाई हम इस गलती के कारण हमको पिटाई हुई है।
हाँ।
तो वो समय और आज के समय में बहुत परिवर्तन आया है। तो वहाँ से हमारी शुरुआत हुई और चाचा ने क्या करा कि घर के आठ दस पहलवानों को एकत्रित किया और उन्हीं को कुश्ती में लगा दिया।
सही बात है।
चाचा ताऊ के हम सात आठ दस भाई थे, तो सबको कुश्ती में लगा दिया और आज सभी अव्वल दर्जे के रेसलर हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेले हैं।
हाँ हाँ हाँ। क्या बात है।
चार पांच रेलवे में है, दो तीन पुलिस में है, यूपी पुलिस में है, सी आई सी आर पी एफ में है, सी I S F में है, तो सब अलग अलग पदों पे। एक अमेरिका गया था तो वहाँ बस गया, वही तो सब यानी कि यानी सब सेटल है।
अरे क्या बात है। सब वेल सेटल्ड है।
और सभी को घर वालों को इसलिए कुश्ती में लगाया, घर के बच्चों को, ताकि ये भागेंगे भी अगर कड़े अभ्यास के बाद तो भाग के जाएंगे कहाँ, घर में ही आएंगे। तो घर का बच्चा कहीं भागेगा नहीं, वो भागेगा तो घर में ही आएगा।
सही सही बात।
तो एक फिर उसके बाद एक बारह साल की कुश्ती हुई थी
अच्छा।
दिल्ली में।
हाँ हाँ हाँ।
सबसे पहला कंपटीशन मेरा वो था,
दिल्ली में जो हुआ।
हाँ, जो दिल्ली में था। और जब मैं बारह साल का नहीं था, मैं आठ साल का नौ साल का था।
अच्छा।
और बारह साल वाली कुश्ती में मैं खेलने के लिए मेरे को वैसे ही ले गए कि चलो एक अभ्यास मैच के तौर पे इनको पता भी चले कि करना क्या है।
हाँ हाँ हाँ।
हमको कुछ नहीं था, हम तो यूँ दुखी थे कि भाई सुबह स्कूल चले जाओ, सुबह जल्दी उठ के प्रैक्टिस करो, पसीना निकालो, इतना ठंड में भी भाप निकल रही, इतनी ट्रेनिंग, और फिर उसके बाद जाएं स्कूल में तो नींद आती थी, फिर वहाँ पढ़ाई करना और फिर घर आना, थोड़ी देर आराम करके ट्यूशन जाना, फिर ट्रेनिंग करना, तो ट्रेनिंग ट्रेनिंग ट्रेनिंग, बस यही था।
सही बात है। हाँ। हाँ।
तो जब
सही बात है।
गाजियाबाद में कंपटीशन था, तो वहाँ गए, तो वहाँ पे जब मुकाबले हुए तो शंभूनाथ और प्रवेश दत्त, इन दो पहलवानों की बड़ी हवा थी।
हाँ।
बारह साल, दस बारह साल के पहलवान india के चैंपियन थे, जो गुरु हनुमान अखाड़ा दिल्ली से था प्रवेश दत्त, और शंभूनाथ यूपी के थे।
अच्छा अच्छा।
ये चैंपियन रेसलर थे और मुझे नहीं पता था ये चैंपियन है।
हाँ।
और उनकी मेरे साथ मुकाबले हुए, मैंने उनको, मुझे पता नहीं था इसलिए मैंने उनको खूब अच्छी तरह हराया, क्योंकि हमारा ट्रेनिंग इतना हार्ड था कि जब मैं नौ साल का था और वो बारह साल की कुश्ती में मेरे को खिला दिया था और मैं फर्स्ट आ गया था।
हाँ हाँ हाँ। हाँ।
वो फर्स्ट आने के बाद जब मैं घर गया सोनखेड़ी, तो हरसूद में एक बस चलती थी हमारे गांव के लिए और उसका इंतजार करना पड़ता था।
हाँ।
चार घंटे बाद है तो चार घंटे हरसूद बैठो, पच्चीस किलोमीटर, वो समय अलग था।
अरे बाप रे बाप। हाँ।
तो फिर nineteen eighty six eighty seven की बात है, तो बसें वगैरह चलती थी, बैलगाड़ियाँ चलती थी।
अच्छा अच्छा।
तो फिर वहाँ बैठा रहा मैं। जब बस आई, मैं, हमारा जो बस स्टैंड है गांव में उसको गुठान बोलते हैं, तो गुठान पे बस पहुंची तो मेरे, मेरे, मेरी माँ, मेरे पिताजी और छोटे-छोटे बच्चे फूल गुलाब का हाथ में लिए खड़े हैं।
अच्छा। क्या बात है।
कोई गेंदे का फूल था, कोई गुलाब का फूल था, अलग-अलग तरह के फूल लेके वो मेरा स्वागत किया और बहुत ताली बजाई और गले लगे। तो पहली बार जिस गांव में मेरे को सिर्फ जूते ही पड़े हैं, क्योंकि हमेशा हम तो ये सोचते थे, लेकिन ये करने से सम्मान मिला। वहाँ से मेरे को लगा कि यार ऐसा करने से इज्जत मिलती है।
हम्म।
वो कई बार क्या होता है, मैं जैसे सोता था, छोटा था, सात आठ साल का था, घर गया, गांव गया, सोता हूँ तो पिताजी, कोई मेहमान आए तो पिताजी उनसे बात करते थे, मेरी माँ बात करती थी, बहुत परेशान करता, क्या करें इस बच्चे का, ये वो। लेकिन वो जीत के बाद में मैंने सो रहा था और मैं सुन रहा था, तो वहां से मेरे को बड़ा मोटिवेशन मिला।
हाँ।
मेरे पिताजी मेहमानों के आगे मेरी बड़ाई कर रहे हैं, तो मेरे को ऐसा लगता है कि उस समय मेरे को लगा कि बच्चे की बड़ाई करना भी बेहद जरूरी है, हमेशा उसको यूं नहीं करना।
क्या बात। सही बात।
लेकिन वहां मेरी बड़ाई हुई कि कृपा शंकर ने शंभूनाथ और योगे अपना परवेश दत्त, इन दोनों पहलवानों को बेजोड़ हराया और गोल्ड मेडल जीता मेरा बेटा।
हाँ।
यानी प्राउड फील कर रहे थे वो, उनके शब्दों में मेरे को बड़ी उत्साह लग रहा था कि जिन मुख से मेरे यानी हमेशा बुराई निकलती थी कि ये क्या करेगा, ये कितना बदमाश और क्या जिंदगी में कैसे क्या करेगा, ये तो परेशान करेगा, इसको क्या करें, इतने परेशान थे।
हाँ। हाँ।
तो आज जब मैंने उस समय सुना तो बहुत मोटिवेट हुआ और वहीं से मेरे को प्रेरणा मिली कि ऐसा करने से ऐसा होता है। तो मैं नेक्स्ट कंपटीशन की तैयारियों में लग गया। वहाँ से बहुत परिवर्तन आया।
सर फिर आपका जैसा पहला आपने बताया गाजियाबाद में हुआ था, फिर उसके बाद से एक जो आज आप जिस मुकाम पर पहुंचे हुए हैं, तो वो एक लाइन और ट्रैक आपने वो कैसे कंटिन्यू करा?
देखिए ऐसा है कि वहाँ से मेरे को प्रेरणा मिली कि जिस गांव में, जो सोनखेड़ी गांव था, वहाँ कोई भी हमको पीट दिया करता था, छोटी गलती हो बड़ी गलती हो, क्योंकि बच्चे तो शरारत करते ही थे। लेकिन मैं एक अलग तरह का बच्चा था। मैं आज भी महसूस करता हूँ कि मैं क्या था कि कोई मेरे को अगर देख ले तो मैं पत्थर मार के उसका सर फोड़ दूँ, तो इस तरह का बच्चे तो बहुत कम होते थे, लेकिन उनमें से मैं था।
सही बात।
तो चाचा जी ने मेरी प्रतिभा को पहचाना और मेरे को कुश्ती में लगाया।
हाँ।
उसके बाद मैं 12 साल वाली कुश्ती में जब मैंने तहलका मचाया, जो कि नेशनल चैंपियनशिप थी, पूरे india के पहलवान आए थे, और वहाँ पे गोल्ड मेडल जीतना। और भारतीय खेल प्राधिकरण ने, पहले भारतीय खेल प्राधिकरण उन पहलवानों को गोद ले लेता था।
अच्छा अच्छा।
हाँ, एक सिस्टम था कि भाई जो 12 साल वाली कुश्ती में पूरे india के पहलवान आते थे, फर्स्ट सेकंड थर्ड जो आते थे हर वेट कैटेगरी में, तो उन पहलवानों को गोद लेते थे, उनका खाना पीना रहना और स्कूल वगैरह सब गवर्नमेंट की संस्था के अंदर उनका एडमिशन हो जाता था।
हाँ। हाँ। अच्छा।
तो हमको जो एडमिशन, क्योंकि हम 4-5 भाई थे और वो सारे सिलेक्ट हो गए थे एक ही बार में, हाँ, क्योंकि 10 या 12 वेट कैटेगरी थे, उसमें से आधी टीम तो हमारी सिलेक्ट हो गई।
हाँ हाँ। सभी सिलेक्ट हो गया था? क्या बात है। अच्छा अच्छा।
तो भारतीय खेल प्राधिकरण ने हमको शिवालिक पब्लिक स्कूल जो कि चंडीगढ़ में है, वहाँ पर हम, वहाँ पे उनकी संस्था थी, तो वहाँ पे हमको रजिस्ट्रेशन करा दिया कि आप वहाँ जाइए और वहाँ रहना खाना सब कुछ आपको फैसिलिटी मिलेगी।
हाँ। हाँ।
पर चाचा जी ने बोला नहीं, मैं अपने अधीन ही पहलवानों को ट्रेनिंग कराऊंगा, क्योंकि अभी ये छोटे बच्चे भी हैं और मैं आ, सरकारी संस्था में भेजना नहीं चाहता हूँ, यहीं पे ट्रेनिंग कराऊंगा। तो जब उनकी जिद थी चाचा जी की, तो भारतीय खेल प्राधिकरण में बहुत अच्छे अधिकारी थे प्रसाद जी करके, तो उन्होंने बोला कि, कि जब आप अपने अखाड़े पे करा रहे हो और आपका अखाड़ा छत पे ही है, आपके घर पे ही है, तो क्यों ना हम स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ india आपके अखाड़े को ही गोद ले ले और हम वहीं साजो सामान आपको दे दें।
हाँ हाँ।
तो वो बहुत अच्छे, कई बार क्या गवर्नमेंट के अंदर इस भारतीय खेल प्राधिकरण में बहुत अच्छे अधिकारी आ जाते हैं, तो वो जब देखते हैं कि प्रतिभा यहाँ पर है तो वहाँ पे पूरी सुविधा देने की कोशिश करते हैं।
क्या बात बहुत अच्छी चीज़ है।
तो हमको घर पे ही सुविधा दी, हमको जिम दे दिया, हमको मेट दे दिया और फिर धीरे धीरे हमको कोच भी दिया। हालांकि हमको कोच की आवश्यकता नहीं थी, हमारे चाचा जी बेहतर कोच हमारे लिए साबित हुए, शिवराम पहलवान जो मेरे चाचा जी हैं, मेरे पिताजी से छोटे भाई हैं, और उनका सपना भी फिर बाद में धीरे धीरे पूरा किया।
अच्छा अच्छा।
जब 1989 में फर्स्ट टाइम अंडर 16 चैंपियनशिप थी, जब मेरी एज 16 भी नहीं थी, काफ़ी कम थी, 13 या 14 साल का था मैं, और 16 साल वाली में मैं india टीम में सिलेक्ट हो गया था।
हाँ। हाँ।
और एशियन चैंपियनशिप आयोजित की गई थी, तो एशियन चैंपियनशिप में जब मुकाबले हुए और मैं फाइनल में पहुंच गया। वो फाइनल में मुझे आज भी वो पहली कुश्ती याद है जब मैंने गोल्ड मेडल जीता, ईरान के केडी मोहम्मद को हराया 8-1 अंक से। एक बहुत बड़ा स्कोर होता 8-1 अंक, ए 8-1।
आठ एक तो इतना बड़ा डिफरेंस।
और आ, आ, दिल्ली के एक फाइव स्टार होटल था दिल्ली का, मैं नाम भूल रहा हूँ कौन सा होटल था वो, तो उसमें हमको ठहरा रखा था। तो मैं जब गोल्ड मेडल जीत के और सब कुछ चला गया, india का फ्लैग ऊपर जा रहा है, राष्ट्रगान बज रहा है, तो वहाँ जब मैं होटल में पहुँचा तो उस समय समाचार आते थे सिर्फ दूरदर्शन पे, तो हम कुछ नहीं देखा तो भाई समाचार ही चालू कर दो टेलीविज़न पे, तो वही हमारे लिए बहुत बड़ी बात थी, टेलीविज़न चल रहा है। तो टेलीविज़न में बताया कि दिल्ली के इंदिरा गांधी स्टेडियम में सब जूनियर एशियन चैंपियनशिप का आयोजन हुआ फ्री स्टाइल में तिरे तिरयालीस किलो वजन में भारत के कृपा शंकर ने केडी मोहम्मद को जीत के गोल्ड मेडल जीता। और मेरा यूं नाचते हुए फोटो, एक टांग पे कूद रहा था मैं जीत के, तो उस तरह का जो विजुअल मैंने देखा उसके ऊपर, तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए, मैं बता नहीं सकता, इतनी प्रसन्नता हुई। और इस तरह की जो मीडिया से कई बार कवरेज खिलाड़ियों को मिलती है, कोच और पेरेंट्स और उन लोगों के द्वारा जिन लोगों ने हमेशा बुराई करी और वे प्रशंसा करते हैं, तो बहुत मोटिवेशन मिलता है खिलाड़ी को। और वो एक प्रेरणा मिली मेरे को वहाँ से कि मैं इंटरनेशनल लेवल पर भी बेहतर कर सकता हूँ। और गोल्ड मेडल से शुरुआत करी 1989 में और सन 2010 तक लगातार भारतीय टीम का मैं सदस्य रहा हूँ। जूनियर में भी, सीनियर में भी, कोई भी साल मेरा ब्रेक नहीं हुआ है। तो 21 साल तक अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धाओं में फिर मैं पीछे मुड़ के देखने वाला नहीं था, क्योंकि मेरे को एक नशा हो गया कि मुझे अपनी बड़ाई करवानी है। क्योंकि मेरे को बचपन में जो ये 5-6 साल तक जो खूब बुराई मिली और खूब पिटाई मिली, तो वहाँ से मेरे को लगा कि ऐसा करने से बहुत अच्छा होता है। और उसके बाद मैं लगातार अच्छा करता गया और प्रेरित होता गया और मेरा सम्मान होता गया। फिर मेरा सम्मान मेरे पास के गांव में बोरीसराय पड़ता है, सोनखेड़ी से 5 किलोमीटर दूर, वहाँ पर मेरा सम्मान समारोह आयोजित किया गया। बोलना भी नहीं आता था, लेकिन वो बोलते थे बोलो आप बच्चों को थोड़ा सुनेंगे बच्चे, लेकिन हम तब भी कोशिश करते थे और ऐसे ही धीरे धीरे आज बोलना भी आ गया। <laughs> तो यही धीरे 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 खेलना, फिर बोलना, करना, इस तरह धीरे धीरे आगे बढ़ते गए। और फिर Commonwealth championship, Asian games, Asian championship, हर जगह खेलते गए, मेडल जीतते गए। और वो क्षण आया जब 2000, सन 2000 में अर्जुन पुरस्कार के लिए मुझे चुन लिया गया। और वो क्षण था, मेरे माता-पिता कभी हवाई जहाज में नहीं बैठे और मेरा सपना था कि मेरे को अर्जुन पुरस्कार मिलेगा तो माता-पिता को मैं हवाई जहाज से राष्ट्रपति भवन में ज़रूर ले जाऊंगा, और मैं ले गया। वो गुलाब जामुन बना के ले गए गांव से, वहाँ पे सबको खिलाया भी। तो एक बहुत ही सन 2000 से बहुत अच्छा टर्निंग पॉइंट आया।